जबाब दीजे, सम्विधानिक परंफरां को मानना नहीं, आप लोगों को प्रोटेम स्पीकर को लेकर सहमती बनाई जा सकती थी बड़ी आसानी से, लेकिन वो कॉंजिक्वेटिव वाला जबरदस्ती का आप लोगों ने अरंगा लगा दिया, वरना तो के सुरेश आठ बार क सांसद हैं, उनको बना देते हैं, अब 2014 में भी तो कमलनाच जी को बनाया था, और ये जो एमर्जिंसी वाला वार है सर, ये इसलिए आप लोगों का कुंद हो जाएगा, विपक्षी है कह रहा है, क्योंकि दस साल से अघोशित वही का, आप लोग कर रहे हैं, जबाब दीज सांसद है, अगर आप ये कहेंगे कि बीच में गैप के बाद, तो बहुत मैं या 2004 में पूछना चाहता हूँ, जब मनमोन सिंग जी की सरकार आई थी, पहली वाली UPA1, तो अगर सक्सेसिव वाला हटा दिया जाए, तो सबसे लंबे समय से कौन था सांसद, जॉर्ज बिहरी बाद परी बनाये था, क्या प्रोटर मिस्पीकर, तब आपने का नहीं, सक्सेसिव जिसके होंगे, तो बाबा साब विखे पाटिल को बनाये था, अब चूंकि आपको हर विशे को लेके वितंडा बाद करना है, इसलिए आप कह रहें सक्सेसिव नहीं चलिए, आपन मैं का सुरेश कुडिक कुनल जी के परति आपके मन में बहुत भाव विभोर हो रहें, तो मैं पूछना चाहता हूँ, क्या वो नेता सदन बनेंगे, नेता परतिपक्ष बनेंगे, या वो केरल के आगामी चुनाओं में कॉंग्रेस के या इंडी कड़ बंदन के मुक्यमंत परतिपक्ष बनेंगे, नहीं बनेंगे, अभी आज अवधेश पासी जी को लेके चल रहे थे, पूछिए कि मतलब समाजवादी पार्टी के अवधेश पासी जी को अपना नेता संसदी दल बनाएगी, नहीं बनाएगी, इसलिए जो ये कह रहे हैं, दिखाते कुछ और हैं और जो बात आपने कही, एमर्जनसी के दौरान और आज के समय, बताइए, एक दौर था जब आप सिर्फ ये कह दें कि इंद्रा गांदी की सरकार हटानी है और जेल और कोई सुनवाई नहीं, आज दौर है कि मोधी तेरी कबर खुदेगी, मर्जा मोधी, इस घिटलर की मौ बोटी-बोटी काट डालूंगा और उसके बाद जलवाए जलाल से सहरनपुर में सांसद है, जो पहले सपा के थे इमरान मसूद, बोटी-बोटी काट डालो फ्लेम वाले, उनको राहूल गांदी जी बड़े सद्धा पूरवक लेके कॉंग्रेस में आए, और सांसद बना और उसके बाद तुलना करते हैं महोदे, आज सोच जी इतनी सिंपिल बात नहीं है, इमर्जनसी क्यों लगी थी, इंद्रा जी भारत के इतिहास की इकलोती प्रणान मंत्री हैं, जिसका चुनाव अवैद घोशित कर दिया गया था, अवैद घोशित करने के बाद उन्होंन आने वाला प्लेन, ये जनवरी 1979 की बात है, दिसंबर 1978 की बात है, और उन दोनों हाई जैकर्स ने ये मांग की कि इंद्रा गांदी को जेल से रिहा किया जाए उसके बाद, और जब असी में सत्ता में आई तो दोनों सांसदर विधायक बने, देश में पहली बार इन्होंने विवस्था ये बनाई, और आकर आज कहते हैं कि हम सम्विधान की बात करते हैं, इसी लिए मैंने बताया, ना सुप्रिया जी ने NAC का जवाब दिया, और मैं याद दिलाना चाहता हूँ, सोनिया जी को इस्तिफा देना पड़ा था UPA बनने, ओफिस और प्राफिट के अगातार, मैंने कम से कम पांच-छे उधारन बताये हैं, और मेरा पूरा विचारे, इनके पास किसी उधारन का कोई टेकनिकल जवाब नहीं होगा, अभी दे उधर की बाते की जाएं। इस देश का समविधान कभी किसी के गले की हड़ी नहीं बन सकता है। और उसी समविधान से ये देश चलेगा, ये बहुत बड़ा मेसेज 400 पार, 400 पार करने वाले लोगों को जनता ने 240 पर रोप कर दे दिया है। तीन साल में नरेंद्र मोदी जी माइनॉरिटी में है, घटक दलों पर निर्भर है, घटक दल जिनको बैसाखी भी कहा जा रहा और वो बवाल मचा रहे है। यहाँ पर जद्यू के प्रवक्ता बैठे हैं, पूछ लीजे, अगनी भीर हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए। जातिये जनगरणा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। टीडीपी वेले बैठे रहते पूछते उनसे पेगिसेज पर जाच होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए आरक्षण आप कोटा देंगे चार परसन मुसल्मानों को की नहीं देंगे यह सारी बाते बहुत विरोधा भास हैं अरे सिर्फ फुटा हुआ पूर्वांचल से . चलिए आगे बढ़ते हैं रेल्वे तबाह कर दिया है इंडियन रेल्वे को बाला सोर का कांड हूआ था एक साल बाद इसी महीने जून में फिर से कंड हो जाता है जलपाई गुडी में क्या कर रहे हैं पता नहीं रील बनाने में मस्त है रेल मंत्री आते हैं बात करते हैं जम्मू कश्मीर की क्या कर रहे हैं अमित्षा भाई दूल जोकने के लिए मणीपूर पर मीटिंग कर रहे हैं प्रदान मंत्री को कब भेजेंगे मणीपूर एक साल हो जैसे ही घड़ी का काटा दोपहर धाई पे आए बपीदा जी का दिल सास बहू साजिश के लिए उनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फीवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर ABP News आपको रखे आगे